अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, अब वक्त हुआ चाहता है हमारे नए लेसन का। तो प्यारे बच्चों, आज हमारे सबक का उन्वान भी है वक्त यानी time. आपको पता है कि वक्त कितनी कीमती चीज़ है। हमें हर काम को अपने वक्त पर करना होता है। हम वक्त पे सोते हैं, वक्त पे जागते हैं और वक्त पे ही स्कूल जाते हैं। तो प्यारे बच्चों, आपको पता है कि सूरज भी अपने ही वक्त पे निकलता है और अपने ही वक्त पे गरूब हो जाता है। तो इसलिए पूरी दुनिया का निज़ाम भी वक्त के मुताबिक ही चल रहा है। तो प्यारे बच्चों, वक्त बहुत कीमती चीज़ है, इसकी कदर करें। प्यारे बच्चों, आपको पता है कि time को देखने के लिए एक आला इस्तेमाल किया जाता है जिसको हम घड़ी कहते हैं, जिसकी मुख्तलिफ शक्लें होती हैं। एक वो घड़ी जो आपने अपने बाजू पे लगाई हुई है जिसको हम wrist watch कहते हैं, और एक वो घड़ी जो आपके सामने दीवार पे लगी हुई है जिसको हम wall clock कहते हैं, और एक वो घड़ी जो आपकी साइड टेबल पे पड़ी हुई है जिसको हम timepiece कहते हैं, जिस पे आप अलार्म लगाते हैं सुबह स्कूल जाने के लिए, और एक वो घड़ी जिस पर नंबर चल रहे होते हैं जिसको हम क्या कहते हैं, digital clock. तो प्यारे बच्चों, अब हम देखते हैं कि घड़ी को देख के हमें कैसे पता चल सकता है कि क्या वक्त हुआ है। तो चलें अब हम इसको सीखते हैं। तो प्यारे बच्चों, अब आपको यहाँ पे दो घड़ियाँ नज़र आ रही हैं। एक डिजिटल नंबर वाली घड़ी है और एक सुइयों वाली घड़ी है। प्यारे बच्चों, आप देख रहे हैं कि जो सुइयों वाली घड़ी है इसमें आपको दो सुइयां नजर आ रही हैं। एक सुई छोटी है और एक सुई बड़ी है। छोटी वाली सुई को हम घंटों वाली सुई कहते हैं और बड़ी वाली सुई को हम मिनटों वाली सुई कहते हैं। तो प्यारे बच्चों, छोटी जो घंटों वाली सुई है वो चार पे है और बड़ी मिनटों वाली सुई जो है वो बारह पे है। इसका मतलब ये है कि चार बज चुके हैं। तो प्यारे बच्चों, अब आपको digital clock पे दो नुक्ते नजर आ रहे हैं जिसने time को दो हिस्सों में बांटा हुआ है। आपकी दाएं जाने वाले जो दो हिस्से हैं वो मिनटों को जाहिर करेंगे और बाएं जाने वाले जो हिस्से हैं वो घंटों को जाहिर करेंगे। अब इस घड़ी पे घंटों वाली जगह पे चार लिखा हुआ है और मिनटों वाली जगह पे ज़ीरो ज़ीरो। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ digital clock पे चार बज गए हैं। बिल्कुल इसी तरह से आपको यहाँ पे एक और digital clock नज़र आ रहा है जिसकी बाईं साइड पे पाँच लिखा हुआ है और दाईं साइड पे ज़ीरो ज़ीरो। तो अब आप मुझे बताएं कि इस घड़ी पे क्या time हुआ है।
बिल्कुल सही, पाँच बज गए हैं। अब एक और घड़ी है, एक और digital clock है जिस पे देख के आप मुझे बताएंगे कि क्या time हुआ है। इसकी बाएं साइड पे सात है और दाएं साइड पे ज़ीरो ज़ीरो। तो इसका मतलब क्या हुआ? यहाँ सात बज गए हैं। वेरी गुड। और बिल्कुल इसी तरह से एक और digital clock है जिस पे आठ बज रहे हैं। प्यारे बच्चों, अब आपको यहाँ पे तीन सुइयों वाली घड़ियाँ और तीन digital clock नज़र आ रहे हैं जिन पे मुख्तलिफ time है। अब हमने क्या करना है कि सुइयों वाली घड़ी पे time देख के हमने उस time को digital clock के time के साथ मैच करना है। तो प्यारे बच्चों, अब हम सबसे पहली वाली घड़ी पे देखते हैं कि सुइयों वाली घड़ी पे क्या time हुआ है। इसकी घंटों वाली सुई है दो पे और मिनटों वाली सुई यानी बड़ी सुई जो है वो है बारह पे। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे दो बज रहे हैं। अब हम अपने बाएं जाने पे देखते हैं कि किस वाले digital clock पे दो बज रहे हैं। तो प्यारे बच्चों, आखिरी वाले digital clock में दो बज रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, इस वाले clock को digital clock से मिला देंगे। अब हम नीचे वाले clock को देखते हैं कि यहाँ जो घंटों वाली सुई है वो है दस पे और जो मिनटों वाली यानी बड़ी सुई है वो है बारह पे। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे दस बज गए हैं। अब हम इसको digital clock से मिलाएंगे कि digital clock पे दस कहाँ बज रहे हैं। बिल्कुल सही। अब हम पहले वाले digital clock को इसके साथ मिला देंगे। और अब हम आखिरी वाली घड़ी पे आते हैं। तो प्यारे बच्चों, अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे मिनटों वाली सुई भी बारह पे है और घंटों वाली सुई भी बारह पे है। तो इसका मतलब क्या हुआ? वेरी गुड। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे बारह बज रहे हैं और इस वाले digital clock पे भी अब बारह बज रहे हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इन दोनों को आपस में मिला देंगे। प्यारे बच्चों, अब आपने सुइयों वाली घड़ी और digital clock से वक्त देखना सीख लिया होगा। अब आप अपने तमाम काम वक्त पे करें और वक्त की कदर करें। अपना बहुत सा रखिएगा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।